निफ्टी का एनालिसिस करते हैं टॉप डाउन अप्रोच के साथ आने वाले दिनों के लिए, और जो तीन दिन का जो बिहेवियर है रेगुलर बेसिस पे आप नोट कर लेना वो कैसे है, वो मैं बता देता हूँ वो कैसा मार्केट पे बेसिकली आपको देखना चाहिए। क्लियर है एजुकेशन के साथ। दूसरी चीज, पहली चीज हम देखेंगे वीकली, मैं वीकली देख रहा हूं तो वीकली के जोन से मार्केट उठा है, दिख रहा है साफ साफ आपका वीकली का एक यहाँ पे देखिए एक नेगेटिव वॉल्यूम था, अच्छा वॉल्यूम था यहाँ पे था ना, इस वॉल्यूम में मार्केट नीचे गया, एक डिमांड जोन बनाया, इसके ऊपर गया, फिर लाइफ टाइम हाई दिया, तो वापस जब इस जोन में आया तो मार्केट ने मूव दिया ना, ठीक बात है ना, एजुकेशन ठीक काम कर रही है, ओके दिया। वीकली से उठ रहा है एंड वीकली की सप्लाई दूर है तो मार्केट ऊपर ही जाना चाहिए, बेशक कंसोलिडेट करके जाए लेकिन जाना ऊपर ही चाहिए, यही है ना, ओके। हाँ नी, नीचे जाएगा तो नीचे भी डिमांड है, ठीक है, बट वीकली से हमें यही समझ में आ रहा है, ये पूरा जो अंडरस्टैंडिंग कर, करनी होती है वो टॉप डाउन अप्रोच से करनी होती है, मींस आपको लोअर टाइम फ्रेम में भी अंडरस्टैंड करना होता है। तो हम डेली में जाएंगे, ठीक है, तो डेली में जाएंगे तो डेली में क्या हुआ है, डेली में अगर आप देखोगे तो प्राइस जो वीकली का जो जोन था वो यहां से उठा, और वीकली के जोन में अगर आप देखोगे कि प्राइस यहां से लेकर सबसे ज्यादा वॉल्यूम आया था यहाँ पे, कौन सी कैंडल में, इस कैंडल में, ठीक है, तो इस कैंडल में वॉल्यूम आया था, तो आपको कोई भी जो वेव है, वेव के तीन पॉइंट बेसिकली देखने होते हैं, एक टॉप पॉइंट, एक बॉटम पॉइंट, एक मिडिल पॉइंट। ये Price Action के लिए इंपॉर्टेंट है, ट्रेड मैनेजमेंट के लिए। तो प्राइस यहां से यहां तक गया, ठीक है, तो प्राइस जिधर भी मूव करेगा उसको छोड़ दो, मतलब ये जो मूव है ये हम पीछे से लेंगे, इस मूव को हम पीछे से लेंगे, अभी इसके इस मूव को हम फ्यूचर में लेंगे, समझ में आया? जो हिस्ट्री में हुआ वो फ्यूचर में काम आएगा, कि हिस्ट्री में जो लिक्विडिटी मिली थी वो फ्यूचर में जब प्राइस जोन में आएगा तो वहां से उठेगा या गिरेगा। क्लियर है ये वाली बात? ओके, तो प्राइस यहां से उठा, ठीक है, या सबको लगेगा अरे मार्केट, फिर मार्केट अच्छा खासा ऊपर चला गया, ठीक है, लाइफ टाइम हाई भी दे दिया इस वॉल्यूम के ऊपर। जब भी आपका प्राइस एक अच्छा खासा वॉल्यूम था, प्राइस गिरा था तो नेगेटिव ही था, सेलिंग थी, उसके ऊपर जैसे क्लोज हुआ तो आपको एक अच्छा मूवमेंट निफ्टी में देखने को मिला 300 पॉइंट का, ठीक है। 300 पॉइंट का ही देखने को क्यों मिला? Because of bottom से मार्केट काफी चल चुका था। क्लियर है? इतनी खराब न्यूज आने के बावजूद भी मार्केट इस जोन में आया और इस जोन से मार्केट वापस रिएक्ट कर गया, ऑलमोस्ट आधा रिकवर कर गया। क्यों कर गया भाई? Because of यहां से अच्छी लिक्विडिटी थी। क्लियर है? ये लिक्विडिटी हमें पास्ट के चार्ट से मिलेगी। ओके, तो प्राइस जो है यहां आया, ठीक है, यहाँ आके प्राइस ऊपर चला गया। अब डेली के अंदर एनालिसिस क्या है, डेली के अंदर अगर आप देखोगे तीन दिन कंसोलिडेशन के बाद इसकी हाईएस्ट क्लोजिंग ये थी वन टू थ्री, तीन दिन मार्केट नीचे नीचे था, नीचे खुला, नीचे बंद हुआ, फिर यहाँ पे नीचे खुला, फिर मार्केट अगले दिन ऊपर, मीन्स क्लोजिंग ये ऊपर मार्केट की। क्लियर है? तो ये ये बेसिकली अगर रेड कैंडल भी देखोगे तो रेड कैंडल आपको दिख रही है, लेकिन देखने वालों को रेड कैंडल नहीं है, देखने वालों के लिए एक ही ग्रीन कैंडल है। अगर मैं तीन दिन का दिल्ली की जगह तीन दिन का चार्ट लगाऊं तो एक ही कैंडल हो जाएगी नहीं, और एक ही कैंडल की क्लोजिंग कहां पर है, यहां पे है, और ये आपकी वीक है, है ना, ऐसी है ना, नीचे की साइड ये वीक है। तो बेसिकली कैंडल ऐसी बनी हुई है, ये समझ में आ रहा है ना? आप जब भी गैप अप गैप डाउन में आप एक कैंडल बना दोगे तो आपके लिए इजी हो जाएगा कि एज ए वेव आपको दिखने लग जाएगा, नहीं तो उसको आप अंडरस्टैंड नहीं करोगे कभी भी। ये क्लियर है? तो क्लोजिंग तो ऊपर ही है ना, क्लोजिंग तो कहीं नीचे है ही नहीं, जस्ट कंसोलिडेट करा, सबको लगा रहा है ऊपर जाएगा नीचे जाएगा, ठीक है। अब इसी चार्ट को हम फोर आवर में समझ लेते हैं, ठीक है। तो फोर आवर में भी अगेन क्लोजिंग ऊपर ही है, अगर देखोगे तो क्लोजिंग यहाँ पर है, है ना, और सप्लाई, सप्लाई दूर तक यहाँ पर है देखा जाए तो। और पहला सप्लाई कहाँ पर है, पहला सप्लाई ये गैप का ही है। तो निफ्टी के दो लेवल है, अगर निफ्टी इसको ऊपर सस्टेन करता है, 550 के ऊपर सस्टेन करता है, तो फिर ये नया लाइफ टाइम हाई दे सकता है, इसके पास जा सकता है, यही है। नीचे की साइड क्या, नीचे की साइड तो जो आपका ये जो दोनों वीक है यही डिमांड जोन है। इसी चीज को 125 मिनट में समझेंगे, इसी चीज को 125 मिनट में समझेंगे तो क्या है, साफ साफ दिख रहा है ना। 125 मिनट में अगर समझेंगे तो ये वाला डिमांड जोन है नीट एंड क्लीन। कल जब मार्केट यहाँ आएगा तो यहाँ से रिएक्शन देगा, इसके नीचे क्लोज हो गया फिर रिटेस्ट पे सेल जाएगा। मतलब मार्केट अगर यहाँ पे आए इसके नीचे क्लोज हो गया तो क्या इमीडिएटली सेल करेंगे? नहीं, रिटेस्ट पे सेल करेंगे, ठीक है। यहाँ मार्केट आता है पॉजिटिव Price Action होता है तो ऊपर क्लिक करेंगे, और गैप अप भी खुल गया, ज्यादा गैप अप भी खुल गया तो, तो रोज वाली कहानी हो जाएगी। क्या डेली वोलेटिलिटी ब्रीच कर जाएगी कि भाई यहाँ से मार्केट गया, ओपनिंग के अंदर इतना मूवमेंट मिल गया, ठीक है, तो कौन बाई करेगा? कोई नहीं करेगा। रिटेल ट्रेडर करेंगे कि मार्केट और ऊपर कहीं मेरे ट्रेन ना छूट जाए, मार्केट और ऊपर चला जाएगा, और उसके बाद क्या होगा, आज की तरह जो आज ये हुआ कि मार्केट का ये वाला मूव, इतनी एक पावर मूव की कैंडल मिल गई। देखा जाए तो पावर मूव ही तो है या नहीं है? एज ए वेव, ये एज ए वेव अगर मैं एक कैंडल मानूं तो पावर मूव है, तो पावर मूव के बाद अगर मार्केट ऊपर भी जाना है, पहले क्या करता है, ऐसे विक बनाता नीचे, ठीक है, विक बना के फिर ऐसे कर देता ना, फिर अगली कैंडल ऐसी क्लोज कर देता है। आपको दिखाता हूँ कैसी, ऐसी। आप कैंडल्स के अंदर देख लीजिए, ऐसे क्या प्राइस चलता नहीं है? तो बेसिकली अप्रोच कहाँ से होनी चाहिए? बड़े टाइम फ्रेम पे। तो कल कल यही अगर मान लीजिए यही मार्केट बंद हुआ है, खुले यहाँ पे, सपोज करते हैं यहाँ पे खुले, जहाँ भी खुले, मतलब सौ डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट गैप पे खुले, यहाँ खुले, तो आपकी कैंडल कैसी हो जाएगी? ऐसी हो जाएगी। अब जो हुआ है वो तो डेटा या न्यूज की वजह से गैप अप हुआ है, ठीक है। तो मार्केट Market Structure के अकॉर्डिंग पहले अपनी ओरिजिनल पोजीशन पे आता है 99% टाइम, उसके बाद कहीं डायरेक्शन डिसाइड करता है, ठीक है। वो नो ट्रेडिंग जोन में होता है। तो खुलते ही शॉर्ट, एक मिनट तीन मिनट मार्केट पूरा नीचे जाता है, तो जो कॉल लेके गया उसको भी नहीं बनता पैसा, वाले का बेचारे का वैसे जीरो हो गया। तो ओवरनाइट तो इंस्टीट्यूशन आपको खाई जाएँगे, ओवरनाइट ओवरनाइट में बस उसको पैसा बनता, पुट लेके अगर कोई गया है और मार्केट गैप डाउन खुल गया तो और थोड़ा नीचे चला जाता है उस कंडीशन में, अगर जोन नहीं हुआ तो। कॉल वालों को नॉर्मली नहीं बनता, कॉल लेके गया और गैप अप खुल गया, नॉर्मली नहीं बनता, बहुत ही ज्यादा बड़ा गैप अप से होगा मार्केट, उसके बाद पहले एक दो तीन मिनट में ऊपर जाता है, मतलब गिरता नहीं है, तो तो कॉल वालों को पैसा बन जाएगा, नहीं तो कॉल वाले को पैसा बिल्कुल भी नहीं बनेगा। ये इंपॉर्टेंट है, ये समझ लेना है। ये क्लियर हो गया? तो अभी बेसिकली निफ्टी के निफ्टी के जोन यही है। फिर अगेन मार्किंग अगर देखेंगे तो अगर इसके यहाँ पे अगर इसके पैरेलल में 125 मिनट में देखेंगे तो ये वॉल्यूम आया था, ठीक है, इसके ऊपर प्राइस ने क्लोज कर दिया, उसके बाद ये देखिए ये ये वॉल्यूम आया, ठीक है, ये ये पूरा लिक्विड कैंडल इसके नीचे क्लोज कर दिया, तो इस गैप के बाद क्लोज किया, तो ये गैप ही एक सप्लाई है पहला तो, है ना, पहले एक गैप सप्लाई है, और उसके बाद अगर देखोगे उसके बाद ये लाइफ टाइम हाइप तो कुछ ना खास नहीं है, तो मैं आपको मार्क करके दे देता हूँ, थोड़ा और 75 मिनट मार्क करेंगे तो आपका बेसिकली ये जोन हो गया, ये हो गया ऊपर की साइड, ये हो गया लाइफ टाइम हाई के बाद खुला नहीं लास्ट माना है, एंड नीचे की साइड आपका देखोगे तो क्योंकि ये इसके ऊपर ये पैरेलल इसके है ना, तो टर्निंग पॉइंट है, इसके यहाँ क्लोज दिया था, आपका ये जोन हो गया, तो यहाँ के बीच में घूमने वाला कल। क्लियर है निफ्टी का समझ में आया अच्छे से?